Hey guys, welcome to Study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 11 से। यहाँ आपकी जो है Book-1 चल रही है, यानी भारत भौतिक पर्यावरण बुक चल रही है आपकी। इसी क्रम में आज आपका जो है यहाँ पर अध्याय पाँचवें का आप Part-2 देखेंगे, यानी हम प्राकृतिक वनस्पति का Part-1 कल कवर कर चुके हैं। आज यहाँ पर इसका जो बचा हुआ पोर्शन है उसको Part-2 में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर और क्या-क्या नोट डाउन करना है। चलिए बात कर लेते हैं आज के इस पार्ट की। देखिए आज हमने, कल हमने देखा था वन और जीवन तक हमने कवर कर लिया था कि कैसे लोग वन जो हैं लोगों की आजीविका का साधन बने हुए हैं, ये हमने कवर कर लिया था। कितने ज़िले हमारे यहाँ जो हैं जहाँ पर ज़्यादातर वन कवरेज पाया जाता है वो भी हमने देख लिया था। आज देखेंगे वन संरक्षण, यानी वर्तमान परिवेश में हमें वर्तमान समाज, यानी वर्तमान समाज में, आधुनिक समाज में हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। जिस हिसाब से आप देख रहे होंगे प्रकृति के साथ छेड़छाड़ की जा रही है, प्रकृति को दोहन किया जा रहा है, प्रकृति का, प्राकृतिक रिसोर्सेज का दोहन किया जाता है, उस वजह से हमारे यहाँ जो पर्यावरणिक असंतुलन की स्थिति पर क्रिएट हो गई है। तो पर्यावरणीय असंतुलन से निपटने के लिए हमारे लिए वन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी वन नहीं होंगे तो पर्यावरणीय असंतुलन से निपटने में हमारे लिए बहुत ज़्यादा एक बाधा उत्पन्न होगी। तो ज़रूरी ये है कि हम वनों को भी बचाएँ, ठीक है। तो इसलिए हम कुछ वन संरक्षण की नीतियाँ भी हमारे देश में बनाई गई। देखिए चैप्टर स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें मैं शेयर करना चाहूँगा। जैसे आ, क्या होता है कभी-कभी, जैसे जो आपके अपडेटेड आंकड़े वगैरह होते हैं, जैसे कल एक अभ्यर्थी ने कमेंट किया मुझे, ये कहा कि सर आपने जो रामसर साइट्स बताए थे 26 बताए थे, लेकिन वर्तमान में अब 37 हो चुके हैं। देखिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग मुझे तत्काल कमेंट करके बता दिया कीजिए। और ऐसे लोग जो कमेंट करते हैं मैं इनके, इन लोगों के कमेंट्स को पिन भी कर देता हूँ। पिन करने का मतलब होता है टॉप पर, ठीक है, यानी आप जैसी वीडियो खोलेंगे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे, आपको सबसे पहले इन लोगों के कमेंट दिख जाएंगे, ताकि आप अपनी डिटेल है, यानी मैंने कोई, जैसे कोई बहुत सारे तथ्य होते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि हम, मुझे ध्यान नहीं रहता है, यानी इतना रिसर्च करने का, इतना सर्च करने का ध्यान नहीं रहता है, और कभी-कभी कर, यानी सर्च भी करता हूँ तो नहीं मिल पाते आंकड़े, तो प्रीवियस आंकड़े में लिखवा देता हूँ। अगर आपको अपडेटेड मालूम है तो आप कमेंट करके मुझे बता दिया कीजिए, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर सुधार लेना, आपके लास्ट वाली वीडियो में 37 रामसर साइट हो गई है वर्तमान में, ठीक है। और देखिए जो भी है आप लोग मुझे, यानी जैसे ही मैं भी वीडियो आती है उस समय अगर आपको कोई गलती लगे तत्काल कमेंट करके बताइए। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर वन संरक्षण नीति के संदर्भ में हमारे यहाँ सबसे पहले भारत सरकार ने पूरे देश के लिए वन संरक्षण नीति जो थी वो 1952 में पहले लाई गई, सबसे पहले लाई गई। 1988 में इसे फिर से संशोधित किया गया, ठीक है। तो पहला पॉइंट यही नोट कर लेना कि भारत सरकार ने पूरे देश के लिए वन संरक्षण नीति उन्नीस सौ बावन में लागू की, जिसे उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित किया गया। अब देखिए नई नीति का टारगेट वही रखा गया, सतत पोषणीय विकास, सतत पोषणीय वन, ठीक है, ये सतत पोषणीय वन संसाधनों का संरक्षण, यहाँ पर कहने का मतलब ये क्या, सतत पोषणी वाला मतलब ये होता है कि आप वर्तमान की ज़रूरतें पूरी कर लें और भविष्य की ज़रूरतों के लिए भी कोई नुकसान ना पहुँचे। यानी आपकी आने वाली पीढ़ियाँ हैं, आपकी आने वाली जो भविष्य है, उसको भी वन संसाधनों का लाभ मिल जाए और वर्तमान की भी आपकी ज़रूरतें पूरी हो जाएँ। इस हिसाब से हमें जो है वनों का दोहन करना है, ये सतत पोषणीय विकास कहलाता है, ठीक है। तो आप इसके बारे में पढ़ चुके हैं, मैं ऑलरेडी काफ़ी बार बता चुका हूँ, इसको डिफाइन कर चुका हूँ। तो यहाँ पर नई वन नीति का यही रखा गया कि नई वन नीति के अनुसार सरकार सतत पोषणीय वन, ठीक है, और प्रबंध पर बल देगी, जिससे एक और वन संसाधनों का संरक्षण और विकास किया जाएगा, और दूसरी तरफ क्या होगा, दूसरी तरफ स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं को पूरा भी किया जाएगा। तो ऐसे करके यहाँ पर इन्होंने इसका जो है यहाँ पर नई भी वन नीति का उद्देश्य रखा, सॉरी लक्ष्य रखा। तो यहाँ पर आपने इसके बारे में जान लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसके कुछ उद्देश्य भी हैं वन नीति के, वो उद्देश्य भी हम देख लेते हैं। नई वन नीति के कौन कौन से उद्देश्य हैं। नई वन नीति के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। सबसे पहला उद्देश्य यहाँ पर इसका ये है कि देश के 33% भाग पर वन लगाना, यानी अभी आप देख रहे होंगे वर्तमान में कितना है हमारे यहाँ कवरेज, वो आप देख रहे हैं इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट है, ठीक है। वृक्षों को मिलाकर, यानी जो आपके सड़क पड़क किनारे वृक्ष हैं वो नहीं बता रहा हूँ, जो अभी हमने प्रीवियस अध्याय में कल हमने नोट किया था कि इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के अनुसार वास्तविक वन आवरण केवल कितना है हमारा इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट है। वहीं देश में वनों और वृक्षों को आच्छादित करके मिला लें तो हमारा कितना हो जाता है, चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट हो जाता है। यानी कि अभी भी हमारे यहाँ तैंतीस परसेंट का लक्ष्य रखा गया है वनावरण, वनावरण का पूरे देश में, उससे ये संख्या काफ़ी कम है। चाहे हम ये बार सम्मिलित रूप से मिला लें या फिर केवल वन वन कवर कर लें, फिर भी तैंतीस परसेंट वाले लक्ष्य से काफ़ी कम है। तो सबसे पहले हमने पहला लक्ष्य यहाँ पर यही रखा था हमने उद्देश्य में कि देश के तैंतीस परसेंट भाग पर हमें वन लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सेकंड का सब पॉइंट आप नोट कर लेना। देखिए देश में बनो यानी लिख लेना यहाँ पर कि देश में तैंतीस परसेंट भाग पर वन लगाना, ठीक है। दूसरा लक्ष्य यहाँ पर यह था कि पर्यावरण संतुलन बनाए रखना, ठीक है। तीसरा था यहाँ पर कि यहाँ पर यह था कि देश की जो प्राकृतिक धरोहर है और जैव विविधता का संरक्षण, ठीक है, और जैव विविधता का संरक्षण बनाए रखना। चौथा यहाँ पे हम उद्देश्य यहाँ पे रख लेते हैं मृदा अपरदन और मरुस्थलीकरण को रोकना, मृदा अपरदन और मरुस्थलीकरण रोकना, ठीक है, ये लिख लेना आप। इसके अलावा यहाँ पर अगला लक्ष्य हमने रखा था कि वही सामाजिक वानिकी जो होती है, जिसके जरिए हम जो निम्नीकृत भूमि वगैरह है इसको निम्नीकृत होने से रोक सकते हैं। सामाजिक वानिकी मतलब वो समाज के द्वारा वनारोपण वगैरह हम करवा कर, ठीक है, तो सामाजिक वानिकी एवं वनारोपण द्वारा वन आवरण का विस्तार। तो ऐसे करके हमने ये कुछ यहाँ पर सेट किए थे, उद्देश्य सेट किए थे। तो ये पांच उद्देश्य आप लिख लीजिए। देखिए पांच उद्देश्य लिखवाने का मतलब मेरा प्रयोजन ये रहता है, यहाँ पर काफ़ी अभ्यर्थी मुझसे कहते हैं कि सर आप लिखवाते हैं, लिखवाने का रीजन ये है कि भाई यूपीएससी एग्जाम अब जब आप वहाँ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होगा तो ऐसे ही करके वहाँ पे लाइन लिखी होगी क्या लक्ष्य रखा गया है क्या नहीं। अब आपने अगर भाषा पढ़ी होगी तो, तो आप वहाँ पे टिक कर पाएंगे, वहाँ पर ऑप्शन सही ऑप्शन चुन पाएंगे। और आपने भाषा नहीं पढ़ी है, केवल आपने ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पढ़ ली है तो आप वहाँ पर नहीं कर पाएंगे, इसलिए भाषा बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें एक वर्ड आया है सामाजिक वानिकी, ये होता क्या है? ठीक है, इतना तो समझ में आ गया कि सामाजिक का अर्थ है समाज के द्वारा, ठीक है। तो सामाजिक वानिकी में क्या करते हैं, ये पर्यावरणीय, सामाजिक और ग्रामीण विकास में मदद के उद्देश्य से वनों का प्रबंधन और सुरक्षा तथा ऊसर भूमि पर वनारोपण, ये सामाजिक वानिकी का अर्थ है। यानी हमें पर्यावरणीय विकास में क्या करना है, समाज और ग्रामीण विकास में मदद करने के लिए हम क्या करते हैं, समाज के सहयोग से यहाँ पर वनों का प्रबंध करते हैं, सुरक्षा करते हैं, ऊसर भूमि पर हम वृक्षारोपण या वनारोपण करते हैं। ये सामाजिक वानिकी का अर्थ है। तो पहला पॉइंट तो ये नोट कर लेना यहाँ से लेकर यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे देश में जो राष्ट्रीय कृषि आयोग है 1967 उन्नीस सौ उनासी, इसने जो सामाजिक वानिकी है इसको तीन भागों में विभक्त कर दिया है। कौन कौन से तीन वर्ग हैं? देखिए पहला यहाँ पे सब पॉइंट या सब हेडिंग के रूप में लिख लेना, शहरी वानिकी, यानी शहरों में होने वाली वानिकी क्या होती है। आप जानते होंगे शहरों में हरित पट्टी होती है, यानी ग्रीन पट्टी बनाई जाती है, और हाईवेज वगैरह के बीच में एक पट्टी होती है जहाँ पर पेड़ वगैरह लगे होते हैं, यहाँ पर आपने देखा होगा ऐसे करके, ठीक है। तो वो सब किस में आता है, वो शहरी वानिकी में आता है। तो यहाँ पर लिख लेना कि शहरों के इर्द गिर्द निजी व सार्वजनिक भूमि जैसे हरित पट्टी, पार्क, सड़कों के साथ साथ, ठीक है, सड़कों के साथ साथ यहाँ पे लिख लेना औद्योगिक व व्यापारिक स्थलों पर वृक्ष लगाना, ठीक है। तो ये शहरी वानिकी में आ जाता है, इतना ही नोट कर लेना आप शहरी वानिकी में। सेकंड सब पॉइंट आपका जो है ये है ग्रामीण वानिकी। ग्रामीण वानिकी से अभिप्राय जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, यानी ग्रामीण लेवल पर ग्राम ग्राम सभा वगैरह होती है, वहां पर वनों को बढ़ावा देना। तो यहाँ पे लिखना ग्रामीण वानिकी में कृषि वानिकी और समुदाय कृषि वानिकी को बढ़ावा दिया जाता है। कृषि वानिकी, ठीक है, कृषि वानिकी का अर्थ क्या होता है वो भी मैं बता दे रहा हूँ। देखिए कृषि वानिकी का अर्थ ये है कि आपने देखा होगा आज से कुछ साल पहले जो हमारे वर्तमान में प्रधानमंत्री महोदय हैं नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने एक बात कही थी कि अगर किसान अपने वृक्षों की यानी कि अपने खेतों की मेड़ पर अगर वृक्ष लगाएंगे तो उन जो वृक्ष हैं उन वृक्षों को लगाने का ये फ़ायदा होगा कि आने वाले 10 या 12 साल बाद वो लगभग खेत की कीमत निकाल देंगे, यानी खेत की कीमत उनसे हमें मिल जाएगी उन्हें बेचने पर, और ऐसे करके हमारे यहाँ पर जो कन्याएं वगैरह हैं, बेटियां वगैरह हैं, उनका विवाह आसानी से हो जाएगा। इस तरह से आपने पढ़ा भी होगा न्यूज़ में एक आर्टिकल, यानी हमारे प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट किया था, पहले प्रधानमंत्री नहीं थे, यानी कि तब 2014 में किया था ट्वीट, मुझे अच्छे से याद है, ठीक है। तो और द हिंदू में भी आया था ये, यानी कि दो तीन जगह पर आया था ट्वीट ये वाला। तो ऐसे करके ये बात सही है, यानी किसानों को अतिरिक्त आय के तौर पर क्या किया जा रहा है, यहाँ पे कृषि वानिकी का बढ़ावा दिया जा रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे कहा गया कृषि योग्य तथा बंजर भूमि पर पेड़ और फसलें एक साथ लगाना, यानी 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 कि जो मेड़ वगैरह है खेत की उस पर हमने पेड़ लगा दिए और बीच में फसलें हो रही हैं, ठीक है, दोनों फायदा हो रहा है हमारा, फसल की फसल हो रही है, पेड़ के पेड़ बड़े हो रहे हैं, ठीक है। तो ये कृषि वानिकी में आ जाता है। तो यहाँ पर आपने ये तो नोट कर लिया होगा। अब देखिए सेकंड सब पॉइंट कृषि वानिकी आपने हेडिंग डाली है, इसमें ही ए सब पॉइंट आप बनाएंगे, यहाँ पर इसमें लिखेंगे कृषि वानिकी का अर्थ कृषि योग्य बंजर भूमि पर पेड़ और फसलें एक साथ लगाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए समुदाय वानिकी, समुदाय का अभिप्राय आप जानते हैं समुदाय क्या होता है, तो इसी में बी सब पॉइंट आपका यहाँ लिखेंगे कि समुदाय वानिकी में सार्वजनिक भूमि जो होती है, जैसे गाँव का चरागाह होता है, मंदिर की भूमि होती है, सड़कों के दोनों ओर लाइन वगैरह होती है, या फिर नहर के किनारे या रेल के पट्टी के पटरी, विद्यालयों में पेड़ लगाना, ये समुदाय वानिकी में आ जाता है। समुदाय से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ हैं वो इसमें समुदाय वानिकी में रखी गई हैं, ठीक है। अब देखिए इनका उद्देश्य क्या है इस योजना का। इसका उद्देश्य साफ साफ उद्देश्य आप जानते हैं, इसका उद्देश्य भूमिविहीन लोगों को वानिकीकरण से जोड़ना और इन्हें वे लाभ पहुंचाना, यानी इनसे उन्हें वो लाभ पहुंचाना जो केवल भूस्वामियों को ही प्राप्त होता है। यानी जो आपका जो वानिकी है, सामुदायिक वानिकी का यहाँ पे लाभ ये है कि पहले क्या था, कृषि वानिकी में जो कृषि के स्वामी हैं, भूमि के स्वामी हैं, उसे ही लाभ मिलेगा। यानी मान लीजिए जिसका खेत है, जिसके खेत के चारों ओर मेड़ों मेड़ों पर पेड़ लगाए हुए हैं, उसको फायदा मिलेगा। समुदाय वानिकी में क्या होता है, समाज के वो भी ऐसे लोग आ जाते हैं जिनके पास भूमि नहीं है, बहुत सारे लोग, ठीक है, तो उन्हें भी उनका लाभ मिल पाएगा, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे कही गई है। ये देखिए बी वाले पॉइंट में लिख लेना ये, ठीक है, यानी कि सामुदायिक वानिकी का ये लिख लेना इसी में, तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट कर लिया होगा। अब देखिए एक वानिकी का एक प्रकार और आता है, ये आता है फार्म वानिकी। हेडिंग डाल लेना, फार्म वानिकी ये अलग है। फार्म वानिकी का मतलब ये है कि भाई ये यहाँ पर व्यापारिक महत्व वाले पेड़ पौधे लगाए जाते हैं। फार्म से अभिप्राय यही होता है कि फार्म का मतलब ये होता है जहाँ भी वर्ड फार्म लग जाए कि हम कॉमर्शियल वे में एक्टिविटीज़ करेंगे, यानी कि हम व्यापारिक व्यावसायिक लेवल पर एक्टिविटीज़ करेंगे। जैसे आपने देखा होगा व्यावसायिक लेवल पर पॉपुलर के वृक्ष लगाए जाते हैं, नीम के पेड़ लगाए जाते हैं, कुछ औषधियों के पेड़ भी लगाने के लिए प्रमोट किया जाता है व्यावसायिक लेवल पर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें फार्म वानिकी के तहत आ जाती हैं। तो फार्म वानिकी के अंतर्गत किसान अपने खेतों में व्यापारिक महत्व वाले या दूसरे पेड़ लगाते हैं और यहाँ पर क्या करता है वन विभाग इसके लिए उन्हें छोटे और मध्यम किसानों को निःशुल्क पौधे जो है ये मुहैया करवाता है, उपलब्ध कराता है। ये होती है फार्म वानिकी, ठीक है। नहीं, फार्म का अर्थ यहाँ भी लग जाए तो आप वहाँ समझ लेना, फार्म का अभिप्राय ये होता है भाई बड़े लेवल पर, लार्ज स्केल पर हमें प्रोडक्शन करना है, और लार्ज स्केल का मतलब ये है कि व्यवसायिक में आ जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पर आपने नोट कर लिया होगा फार्म वानिकी के बारे में। अब बात करते हैं, देखिए हमने कल देख लिया कि हमारा जो भारत है भौगोलिक दृष्टि से, यानी कि कैसे कह सकते हैं कि हमारे यहाँ भौगोलिक विविधता भी हमारे यहाँ भौगोलिक विविधता के मामले में संपन्न है। यानी हमारे यहाँ वनस्पतियाँ ही विभिन्न नहीं पाई जाती हैं, बल्कि वनस्पतियों के साथ साथ उनमें रहने वाले प्राणी जगत भी हमारे यहाँ भिन्न भिन्न पाए जाते हैं। तो वो वनस्पतियों के साथ साथ हमें वन्य प्राणियों को भी बचाने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। तो ये बात यहाँ पर कही गई है कि हमारे यहाँ वन्य प्राणी कौन कौन से हैं, ठीक है। तो वन्य प्राणियों की बात करें तो हमारे यहाँ विश्व के ज्ञात पौधों और प्राणियों की किस्मों में से चार से पाँच परसेंट किस्में हमारे भारत में पाई जाती हैं। प्रजातियाँ, किस्मों को मतलब प्रजातियाँ, ठीक है, यानी कि ये अपने अपने बर्ड हैं, यहाँ पे किस्में रख दिया, प्रजातियाँ होता है, ठीक है, कि ये लिख लिया होगा पहला पॉइंट। अब देखिए यहाँ पर हमारे यहाँ इतने बड़े पैमाने पर जो जैव विविधता आप देखते हैं, इसका कारण क्या है? यानी हमारे यहाँ विभिन्न जो है बड़े पैमाने पर जैव विविधता का कारण ये है कि हमारे यहाँ बहुत सारे पारिस्थितिकी तंत्र हैं। समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, ज्वारीय पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, दलदली पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, नदी पारिस्थितिकी तंत्र, हमारे झील पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, मरुस्थलीय तंत्र, विभिन्न तंत्र हैं। इसलिए हमारे यहाँ जो जलवायु में भिन्नता भी हो रही है इन परिस्थितियों तंत्रों के उपरांत। इसके अलावा जलवायु भिन्नता तो है ही है, और जलवायु भिन्नता की वजह से हमारे यहाँ क्या है, जो प्राणी, जो पेड़ पौधे उनमें भी भिन्नता पाई जाती है, और पेड़ पौधों में भिन्नता के साथ साथ यहाँ पे प्राणियों में भी आपको भिन्नता देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोट कर लेना इसमें सब पॉइंट कि इतने बड़े पैमाने पर जैव विविधता पाए जाने का कारण यहाँ पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र हैं, ठीक है, विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र हैं, यहाँ तक नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में आप सभी जानते हैं कि बहुत सारी गतिविधियाँ ऐसी संचालित हो रही हैं जिनसे हमारे जो पशु हैं, पशु पक्षी हैं, यानी वन्य प्राणी हैं, उनको नुकसान पहुँच रहा है। जैसे चाहे वनों का दोहन हो, कृषि के लिए लकड़ी की कटाई हो, या फिर वनों की दावानल हो, यानी वनों में लगने वाली आग हो, सभी से हमारे जो है वन्य प्राणियों का नुकसान हो रहा है। अब आप तमाम बार देखते भी होंगे कि तमाम जंगली जानवर जो होते हैं वो वनों को छोड़कर शहर की ओर जो है शहरी बस्तियों में घुस घुस जाते हैं। क्यों घुस जाते हैं? क्योंकि शहरी बस्तियाँ बिल्कुल वनों को काट कर बनाई गई हैं, वनों के अंदर बनाई गई हैं, वनों तक विस्तारित कर दी गई हैं। तो ऐसे में जो वन्य जीव हैं वो कहाँ जाएँ? तो मजबूरी उनकी भी ये होती है, वो भाई वो शहरी बस्तियों की ओर भाग पड़ते हैं, ठीक है। आपने देखा वो काफ़ी बार मारे भी जाते हैं, काफ़ी बार उन्हें वन विभाग वाले पकड़ कर फिर से जंगल में छोड़कर आते हैं। तो ये सारी गतिविधियाँ आपने देखी होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगला पॉइंट आप लिखेंगे, यहाँ पर सेकंड पॉइंट यहाँ पर डालेंगे आप कि वन्य प्राणियों की संख्या कम होने के कारण, वन्य प्राणियों की संख्या कम होने के मुख्य कारण। देखिए यहाँ पर शॉर्ट शॉर्ट में इसलिए लिखवा दे रहा हूँ कारण में, ताकि आप यहाँ पर जब भी आपको मेंस में लिखना पड़े तो वहाँ पर आप ये हेडिंग डालें और उसमें अपनी पूरी व्याख्या आप लिख दें, ठीक है। जो भी सौ वर्ड, दो सौ वर्ड जो भी आपको लिखने के लिए बोला जाए वो आप लिख दें। इसलिए मैं यहाँ पर केवल हेडिंग हेडिंग लिख कर चलूँगा। यहाँ पर सबसे पहली हेडिंग आपकी यही है, यानी मैंने पहला पॉइंट यहाँ पर हेडिंग से मतलब पहला पॉइंट हमारा यहाँ पर ही है, सेकंड का पहला सब पॉइंट कि औद्योगिक और तकनीकी विकास, तकनीकी विकास, ठीक है, के लिए वनों का दोहन, यानी औद्योगिक और तकनीकी विकास के लिए वनों का दोहन। ये बात जानते हैं कि हमारे यहाँ आज वर्तमान में औद्योगिकरण बढ़ता जा रहा है, ज़्यादातर हमारी जो ज़रूरतें हैं, ठीक है, उद्योग धंधों से पूरी हो रही हैं, और टेक्नोलॉजी के विकास के दौरान हमने वनों का अंधाधुंध रूप से दोहन किया है, चाहे लकड़ी के रूप में किया हो, ठीक है, चाहे हमने अन्य रूपों में किया हो। तो यहाँ पर औद्योगिक विकास के फलस्वरूप कहीं ना कहीं हमारे यहाँ जो है वनों का अच्छे खासे से दोहन हुआ है। अब देखिए आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ अधिकांश जो खनिज पदार्थ हैं वो जंगलों में पाए जाते हैं, जैसे झारखंड, छत्तीसगढ़, इनके जंगलों में। तो यहाँ पे हरियाली भी बहुत ज़्यादा है। अब चूंकि वहाँ पे खनिज भी पाए जा रहे हैं तो औद्योगिक विस्तार के लिए हमने क्या किया, जंगलों को काट के वहाँ पे खनिजों को निकालने का काम किया। तो ऐसे क्या हुआ, खनन वगैरह करने से क्या हुआ, हमारे यहाँ जो वन है, वन कवरेज कम होता जा रहा है, क्योंकि ऊपर से वनों को हटाना पड़ता है, साफ करना पड़ता है, तब जमीन की खुदाई वगैरह होती है, खनन वगैरह होता है। तो ये चीज़ें आपने देखी हैं। सेकेंड रीज़न यहाँ पर वन प्राणियों के कम होने का रीज़न ये है, यहाँ पर खेती है, मानवीय बस्तियाँ हैं, ठीक है। नहीं खेती, देखिए खेती आप जानते होंगे ये कृत्रिम तंत्र होता है खेती का, ठीक है, यानी खेती का एक प्राकृतिक तंत्र नहीं होता है, ये कृत्रिम तंत्र होता है जो कि मानव के द्वारा निर्मित होता है। इसके अलावा मानवीय बस्तियाँ होती हैं, ठीक है, सड़कें हैं, सड़कें निकाली जाती हैं, आपने देखा होगा, खदानें, ठीक है, माइंस वगैरह, माइनिंग वगैरह होती है, जलाशय इत्यादि बनाए जाते हैं।
ठीक है, जलाशय इत्यादि, तो इन के लिए, इन जलाशयों इत्यादि के लिए वनों को साफ किया जाना, ठीक है। तो आप जानते हैं इनसे भी कहीं ना कहीं वनों का दोहन हो रहा है और वन प्राणियों की संख्या में कमी आ रही है। थर्ड सब पॉइंट आपका यही कहता है, यहाँ पर थर्ड सब पॉइंट ये कहता है कि स्थानीय लोग, यानी कि आपने देखा था कि हमारे यहाँ एक विशाल तबका जो है, जनजाति तबका जो है, वनों पर निर्भर रहता है। तो स्थानीय लोग क्या करते हैं भाई, चारे के लिए वनों से उन्हें ईंधन प्राप्त होता है, लकड़ी प्राप्त होती है, इसके अलावा इमारती लकड़ी वगैरह भी अपने उद्देश्य के लिए लेकर आते हैं। तो ऐसे में तमाम जंगली जानवरों को वो नुकसान भी पहुँचाते हैं। तो वही बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, ठीक है। तो थर्ड सब पॉइंट लिखना है ना कि स्थानीय लोगों, यानी कि स्थानीय लोगों द्वारा चारे, ईंधन और इमारती लकड़ी के लिए वनों का काटा जाना, इमारती लकड़ी लकड़ी के लिए वनों का काटा जाना, ठीक है। चौथा सब पॉइंट है। अब देखिए चौथे में क्या है, आपने ये वाला मत बनाना, ये बना लेना चौथा सब पॉइंट। देखिए हमारे यहाँ क्या हुआ है, शिकार करने की यानी हंटिंग की एक पुरानी परंपरा रही है। यानी आपने देखा था तमाम राजे रजवाड़े जो थे अपना पूरा ग्रुप बना के चलते थे, ठीक है, बीस बीस पंद्रह पंद्रह आदमी ग्रुप ग्रुप बना के चलते थे और हाथियों का शिकार करना है आज, शेरों का शिकार करना है, जो, जो है बाघों का शिकार करना है, ये हमारे यहाँ पुरानी रिवाज रही है। तो ऐसा भी आपको पता होगा कि हमारे यहाँ अधिकतर राजे रजवाड़े खूब रहे हैं। तो ऐसे में जंगली जानवरों का अच्छे खासे से नुकसान हुआ। वर्तमान में तमाम सरकारें बन गई, लेकिन कुछ सालों तक जब हमारे यहाँ जब देश आज़ाद हुआ, देश आज़ाद होने के उपरांत भी कोई जब तक इस प्रकार का कानून नहीं बना तब तक इन लोगों ने अपनी मनमर्जी से वनों में रहने वाले वन प्राणियों का शिकार किया, ठीक है। बाद में जब कानून वगैरह बन गए, कानून के शिकंजे में ये लोग लिए गए, तब इन्होंने ये अपनी हैबिटें जो थी वो छोड़ी। तो यहाँ पर वही बात कही गई है, रजवाड़ों और संभ्रांत वर्ग ने, ठीक है, रजवाड़ों और संभ्रांत वर्गों द्वारा शिकार शिकार कीड़ा, ठीक है, शिकार कीड़ा ये लिख लेना आप, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रजवाड़े और संभ्रांत वर्ग के जो परिवार हैं, आपने देखा होगा, काफ़ी बार आपने देखा होगा कि रजवाड़े और संभ्रांत वर्ग के परिवारों में जब जब आप उनकी मकान वगैरह में जब वन विभाग के जाते हैं कर्मचारी, तो वहाँ देखते हैं शेर का सिर कटा हुआ वहाँ पे रखा होता है उनके वहाँ पर शो शोकेस में, या फिर बाघ की खाल मिलती है। तो इस तरह की आपने गतिविधियाँ आपने देखी होंगी। वो ये अपने शान के लिए लगाते हैं कि भाई हमने इस जानवर को मारा, देखो ये हमने मार कर देखो ये हमारे यहाँ टंगा हुआ है, तो इसलिए भी लोग कुछ शिकार करते हैं। तो वही बात यहाँ पे बताई गई है। इसके अलावा जो दावानल है, जंगलों में लगने वाली आग है, पाँचवा सब पॉइंट, ठीक है, इन जंगलों में आग लगने से, लिख लेना जंगलों में आग लगने से, तो ऐसे करके हमारे यहाँ जो वन प्राणियों के लिए एक संकट क्रिएट हो जाता है, जो आपने यहाँ पर देख लिया, ठीक है। अब बात करते हैं भारत में वन्य प्राणी संरक्षण के लिए कौन-कौन से कदम उठाए गए, उनकी यहाँ पे चर्चा करते हैं। भारत में वन्य प्राणी संरक्षण, तो यहाँ पर आपने हेडिंग डाली होगी। देखिए भारत में वन्य प्राणियों को बचाने के लिए सबसे पहले अधिनियम पास हुआ 1972 में। तो यहाँ पर आप नोट कर लेना पहला पॉइंट कि भारत में वन्य प्राणी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पास हुआ, जो वन्य प्राणियों के संरक्षण और रक्षण की कानूनी रूपरेखा तैयार करता है, ठीक है।
यानी कि इतना ही लिख लेना, ये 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 यहाँ तक, ठीक है, ये लाइन मत लिखना तो थोड़ा शॉर्ट हो जाएगा कि भारत में वन्य प्राणी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पास हुआ और इस अधिनियम के दो मुख्य उद्देश्य हैं। इस अधिनियम के दो मुख्य उद्देश्य कौन कौन से हैं, ठीक है। पहला उद्देश्य यहाँ पर इसका पहला सब पॉइंट ये है कि अधिनियम के तहत जो जो जानवर इनमें अनुसूची में सूचीबद्ध हैं, यानी इन्होंने एक लिस्ट तैयार की कि हमारे देश में कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं और इनमें से भी कौन से जानवर ऐसे हैं जो संकटापन्न हैं, यानी संकट की स्थिति में हैं, ठीक है, यानी उनकी प्रजातियां अब बहुत कम होती जा रही हैं, ठीक है, तो उन्हें सुरक्षा प्रदान करना, ठीक है। यानी यहाँ पर लिखा गया है कि पहले सब पॉइंट लिख लेना, अधिनियम के तहत अनुसूची में सूचीबद्ध संकटापन्न प्रजातियों को सुरक्षा प्रदान करना, ये इनका पहला उद्देश्य है। दूसरा उद्देश्य यहाँ पर क्या है, सेकंड सब पॉइंट में नोट कर लेना कि नेशनल पार्क, पशु विहार जैसे संरक्षित क्षेत्रों को कानूनी सहायता प्रदान करना। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ नेशनल पार्क या वन्यजीव अभयारण्य ये आपने सुने होंगे, ठीक है, तो इनको कानूनी सहायता प्रदान करना, ठीक है। अब देखिए नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान होता क्या है। देखिए ये नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान एक समृद्ध जैव विविधता वाला एक क्षेत्र होता है, ठीक है, जहां पर एक या अनेक प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र पाए जाते हैं, ठीक है। और इस यानी कि रा, जो राष्ट्रीय उद्यान को यहाँ पर जो है राष्ट्रीय उद्यान को दर्जा दिलाने का काम किसका होता है वो मैं बता दे रहा हूँ। राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट किसी ऐसे क्षेत्र को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित कर सकती है। राज्य सरकार किसी ऐसे क्षेत्र को पारिस्थितिकी जीव जंतुओं, ठीक है, या भू आकृति जलीय महत्व का हो, इसे संरक्षित किए जाने के लिए वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत राष्ट्रीय उद्यान इसे घोषित कर सकती है, यानी राज्य सरकार घोषित करती है। हमेशा ध्यान रखना कि राज्य सरकारें जो है वन्यजीव उद्यानों सॉरी राष्ट्रीय उद्यान को उद्यान घोषित करती हैं, ठीक है। और आपको ये भी पता होगा कि हमारे देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 में, ठीक है, घोषित हुआ था, जिसका नाम था हेली, ठीक है, हेली फिर बाद में से जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाने जाने लगा, ये भी आप जानते हैं बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक वर्ड और आता है यहाँ पर, आपने देखा इसमें एक वर्ड और था, इसमें था पशु विहार यानी वन्यजीव अभयारण्य कह सकते हैं, ठीक है। वन्यजीव अभयारण्य भी ये भी जो है राष्ट्रीय पार्क के समान ही है, राष्ट्रीय उद्यान के समान ही है। अंतर इनमें सब सिर्फ इतना होता है कि भाई यहाँ पर ये कुछ प्रजाति विशेष के लिए समर्पित किए जाते हैं। इन राष्ट्रीय उद्यान में क्या होता है कि यहाँ पर विभिन्न प्रजातियां एक साथ देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, जबकि जो वन्यजीव अभयारण्य होते हैं यहाँ पर किसी प्रजाति विशेष के लिए समर्पित किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये है, और दोनों को ही दर्जा दिलाने का जो कार्य है, यानी इनको भी दर्जा दिलाने का कार्य जो है वो भी राज्य सरकार का होता है, ठीक है। यानी राज्य सरकार वन्यजीव बोर्ड, ठीक है, की पूर्व अनुमति से इसे जो है क्या करती है, दर्जा दिलाती है। तो आपने इस, इसके बारे में कुछ चीज़ें थी वो आपने यहाँ पर देख ली। देखिए मैं ओरली जो मुँह जबानी बता देता हूँ ताकि आपके माइंड में चीज़ें सेट हो जाएं, ठीक है। आ, तो आपने ये चीज़ें नोट कर ली। अब देखिए यहाँ पर जो अधिनियम बन के तैयार हुआ था वो इसे 1972 में 1991 में पुनः संशोधित कर दिया गया।
सेकंड पॉइंट नोट कर लेना, इस अधिनियम को उन्नीस सौ इक्यानवे में पूर्णतः संशोधित कर दिया गया। अब क्या किया गया, इसमें कठोर सजा का प्रावधान किया गया। जैसे आपके सामने एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है सलमान खान जी हैं, ठीक है, एक्टर सलमान खान है। अच्छा आप बताना सलमान खान ने कौन सा जानवर मारा है, ठीक है, सलमान खान ने कौन सा जानवर मारा है, उसका नाम क्या है स्पेशली, ठीक है, और किस क्षेत्र विशेष का वो प्राणी है, क्या उसका महत्व है, वो आप कमेंट में बताएंगे मुझे, ठीक है। बहुत चर्चित मामला है, इसके बारे में मैं ज़्यादा प्रकाश नहीं डालूंगा, इससे ज़्यादा मेरे प्रकाश डालने से ज़्यादा आप इस पर प्रकाश डालेंगे, ठीक है। मैं कमेंट में देखूंगा किसका कमेंट बेटर है, उसे पिन भी कर दूंगा ताकि वो हमेशा हमेशा के लिए सबको सबसे पहले दिख जाए, ठीक है। तो बताने की आप कोशिश करिए मुझे। देखिए अब देखिए कुछ सवाल मैं आपसे पूछा करूँगा अब यहाँ पर डेली वीडियोज़ में, तो आपको कमेंट करके वो बताने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ यहाँ पर स्ट्रिक्ट कदम उठाए गए जिनके तहत कठोर सजा का प्रावधान है। तो इनमें से आपने एक सलमान खान वाला बहुत चर्चित मामला है, ठीक है। तो वो कौन सा हिरन है, हलाल पीला हरा काला कौन सा है वो आपको बताना है, उसका नाम क्या है, काले हिरन, सॉरी काला मैं बोल ही दिया <laughs> तो यहाँ पर उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, यानी वैज्ञानिक दृष्टि से उसे क्या कहा जाता है वो आप बताएंगे अब, ठीक है। पूरा किस जगह का प्राणी है, क्या है, ठीक है। अब देखिए अभी वर्तमान में अगर देखा जाए तो यहाँ पर कहा गया है कि देश में 103 नेशनल पार्क और 535 वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, ठीक है। चूंकि ये संख्या पुरानी है, मैंने यहाँ पर कुछ किताबों का सहारा लिया, कुछ किताबों में पता किया मैंने, तो पता चला कि पहले संख्या 103 से 105 हुई थी पार्कों की, नेशनल पार्क की संख्या, लेकिन वर्तमान में पुनः वो संख्या 103 हो गई है पार्कों की। यानी कि जो एस के ओझा की जो पर्यावरण की पुस्तक है नवीन वाली नई पुस्तक, तो उसमें अभी वर्तमान में संख्या 103 लिखी हुई है। वहीं जो वन्य प्राणी अभ्यारण्य है, वन्य प्राणी अभयवन या अभ्यारण्य, इनकी संख्या वर्तमान में 543 है। अब देखिए इसके अलावा भी अगर किसी अभ्यर्थी के पास कोई लेटेस्ट अपडेट हो तो मुझे कमेंट करके बता दें, विद सोर्स के जो है कमेंट करके बता दें। जहाँ तक मैंने अपने सोर्स खोजे तो मुझे अपने सोर्सों में यही संख्या जो है अभी प्रामाणिक लगी, ठीक है। तो मैं प्रामाणिक संख्या भी जो है, देखिए चूंकि ये सब चीज़ें परिवर्तित होती रहती हैं, पहले क्या था मैंने वो भी बताया कि पहले 105 संख्या हुई थी राष्ट्रीय उद्यानों की, लेकिन वर्तमान में एस के ओझा की जो बुक है पर्यावरण की, ठीक है, उस बुक में जो नई लेटेस्ट वाली बुक है वहाँ पर 103 संख्या है और आपकी वन्य प्राणी अभ्यारण्य या अभयवन की संख्या 543 है, 535 नहीं है। तो आप ये लेटेस्ट वाली संख्या आप लिख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमारे देश में यहाँ पे बताया गया है कि यूनेस्को के मानव जीवमंडल योजना यानी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत भारत सरकार ने वनस्पति जात और प्राणी जात के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। यानी ये हकीकत बात है कि हमारे यहाँ यूनेस्को का एक प्रोग्राम है जिसे एम ए बी प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है, मैन एंड बायोस्फीयर, ठीक है, प्रोग्राम, ठीक है। इसके तहत भारत सरकार ने बहुत सारी हमारी प्राणी जातियां हैं, वनस्पति जातियां, इनको संरक्षित करने के लिए तमाम कदम उठाए हैं। जैसे एक योजना आपने पढ़ी होगी प्रोजेक्ट टाइगर, ये जो योजनाएं हैं कुछ तो इन्हीं की देन है, यानी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम की ही देन है, ठीक है। तो यहाँ लिख लेना प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू किया गया था, प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू किया गया, यानी लिख लेना प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ठीक है, जैसी योजनाएं, जैसी योजनाएं, ठीक है, लिख लेना जैसी योजनाएं इनके संरक्षण और इनके आवास बचाने के लिए चलाई जा रही हैं, इनके संरक्षण और उनके आवास बचाने के लिए ये चलाई जा रही हैं, ठीक है। और इसी की देन है, ये एम ए बी प्रोग्राम की देन है, यानी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम की ही देन है, ठीक है। ये आपने नोट कर लिया होगा। अब देखिए अगर हम प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें, इसी में अगला सब पॉइंट है, सेकंड सब पॉइंट यहाँ पे नोट करेंगे। अगर प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें 1973 में जो योजना चलाई गई थी, ठीक है, तो शुरू में प्रोजेक्ट टाइगर योजना 9 बाघ, यानी कि यहाँ पे लिखा है, नीचे बढ़ते हैं थोड़ा सा, ठीक है, कहाँ गया, देखिए यहाँ पर लिखा है शुरुआत में ये जो योजना थी प्रोजेक्ट टाइगर, ये केवल और केवल 9 बाघों बाघ नीचे है, यानी आरक्षित रिजर्व जो थे, ठीक है, यानी बाघों के लिए रिजर्व प्लेस थे, 9 बाघ नीचेयों के लिए चलाई गई थी, ठीक है। लेकिन वर्तमान में इनकी संख्या यहाँ पे लिखा है 44 करोड़, 44 नहीं है, अभी वर्तमान में जो बाघों के लिए रिजर्व स्थान है, ठीक है, वो 50 है, उनकी संख्या 50 है वर्तमान में, 44 नहीं है, अपडेट करवा देना। तो यहाँ पर आप इसी में सेकंड सब पॉइंट लिख लेना, चौथे का सेकंड सब पॉइंट, कि शुरू में यह योजना 9 बाघ नीचियों, यानी कि 9 बाघ नीचियों का मतलब आरक्षित क्षेत्रों में शुरू की गई थी, ठीक है। अब यह अब यह 50 यानी 44 से 50 कर लेना संख्या, 44 से 50 कर लेना, 50 करोड़ बाघ निचयों में चल रही है, ठीक है। यानी अब 50 जो क्षेत्र हैं बाघों के लिए रिजर्व हैं, ठीक है, इनमें चल रही है ये। आगे बढ़ते हैं, अगर यहाँ पर देखिए पुराने आंकड़े दिखाए गए हैं बाघों के, अब हम आपको वर्तमान आपकी जो 2018 के सेंसस हैं बाघों के लिए, देखिए हर दो साल में बाघों की जनगणना होती रहती है, तो सन 2000 के 18 के आंकड़ों के अकॉर्डिंग हमारे देश में 2967 बाघ हैं, उनतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। तो यहाँ पर आप नोट कर लेना, इसमें अब थर्ड सब पॉइंट आपका देखिए चौथे का थर्ड सब पॉइंट नोट कर लेना, यहाँ पे नोट करेंगे आप, इसमें लिखेंगे देश में बाघों की संख्या 2006 में 1411, ठीक है, से बढ़कर 2018 में उनतीस सौ सड़सठ हो गई है, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ हो गई है, ठीक है। इसके अलावा भारत सरकार ने कुछ और परियोजनाएं भी चलाई हैं, वो कौन-कौन सी परियोजनाएं हैं, ठीक है, यानी कि भारत सरकार ने आपके द्वारा कुछ और परियोजनाएं जैसे आपकी मगरमच्छ प्रजनन योजना, हंगुल परियोजना, हिमालय कस्तूरी मृग परियोजना भी यहाँ पे चलाई जा रही है, ठीक है, तो आपने ये नोट कर लिया होगा। अब बात करते हैं, आपके यहाँ एक वर्ड आया जीव मंडल निचय यानी बायोस्फीयर रिजर्व, इसकी अवधारणा कहाँ से निकल कर आई है, बायोस्फीयर रिजर्व की अवधारणा कहाँ से निकल के आई है। आपने वन्यजीव प्राणी अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान देख लिया, अब ये वन्यजीव जो ये बायोस्फीयर रिजर्व, ये जीव मंडल निचय ये क्या है, ये अब देखेंगे आप, ठीक है। देखिए जो जीव मंडल निचय है, ठीक है, ये आरक्षित क्षेत्र होता है और ये विशेष प्रकार के भौमिक और तटीय पारिस्थितिक तंत्र हैं। इन्हें जो है यूनेस्को का मानव और जीवन मंडल प्रोग्राम के अंतर्गत मान्यता प्राप्त होती है, यानी बायोस्फीयर रिजर्व को चिन्हित करने का काम कौन करता है, ये एम ए बी प्रोग्राम यानी मानव और जीव मंडल प्रोग्राम यानी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, ठीक है, इसके जरिए इन्हें जो है चिन्हित किया जाता है। तो आप यहाँ पे पहला पॉइंट ये लिख लेना, यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक आप ये नोट कर लेना।
अगर बाहर वर्तमान में देखें तो वर्तमान में भारत में यहाँ पर आपके 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जीव मंडल निचय हैं, ठीक है। और इनमें से 10 जीव मंडल निचय जो हैं वो यूनेस्को के द्वारा जीव मंडल निचय विश्व नेटवर्क पर मान्यता प्राप्त हैं। यानी कि एक तो इनके देखिए इन्होंने इन्होंने भी कैटेगरी की है, यूनेस्को का जो एमएबी प्रोग्राम है इसके तहत कैटेगरी बनाई गई है। कुछ तो बायोस्फीयर रिजर्व बनाए गए हैं और बायोस्फीयर रिजर्व में से भी कुछ जो है वैश्विक नेटवर्क से जोड़े गए हैं, ठीक है, यानी वैश्विक स्तर पर नेटवर्क से जोड़े गए हैं। तो ऐसे में हमारे यहाँ दस, इनमें से दस सूचीबद्ध हैं, अठारह में से दस हमारे जो है विश्व नेटवर्क से भी जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये आप सेकंड पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। देखिए यहाँ पर ये जो अठारह के अठारह हैं इनके नाम लिखना अत्यंत आवश्यक है और नाम मैं आपको टेबल से लिखवा दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो डार्क हेडिंग आप देख रहे हैं इसका मतलब ये है कि भाई ये विश्व नेटवर्क से अटैच है, ठीक है। यानी आप जो डार्क डार्क हेडिंग देख रहे हैं वो यूनेस्को के द्वारा जीवमंडल नीचे विश्व नेटवर्क को मान्यता प्राप्त है ये। यानी हमारे देश का पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व रहा है वो आपका नीलगिरी रहा है, ठीक है। तो एक तरफ आप लिख लेना यहाँ पर पहला पॉइंट करके नीलगिरी और इसे हाईलाइट कर देना, यानी चाहे तो ब्लैक से लिख लेना तो इससे समझ में आ जाएगा भाई ये वैश्विक नेटवर्क में है, सूचीबद्ध है। कब हुआ है? 1986 में नामित हुआ है, ठीक है। कहाँ कहाँ पड़ता है ये? तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक, तीन राज्यों में पड़ता है, ठीक है। डैश लगा के लिखना तमिलनाडु, केरल और यहाँ पे कर्नाटक। दूसरा हमारा ये भी हमारे यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ पर वैश्विक नेटवर्क में नंदा देवी है ये, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ है। ये कहाँ पड़ता है आपका? ये पड़ता है उत्तराखंड में, यूके में, ठीक है। अगला है नौकरेक, ये कहाँ पड़ता है? गारो हिल्स और मेघालय, 1988 में ये भी हुआ है। मानस, ठीक है, ये 1989 में हुआ है। ये कहाँ पड़ रहा है? ये असम में पड़ रहा है। कहाँ पे पड़ रहा है? आसाम में पड़ रहा है, ठीक है। चौथे नंबर पर लिख लेना, और 1989 में हुआ है, नामित तिथि इसकी। सुंदरबन यानी कि वेस्ट बंगाल में पड़ता है ये, और ये 1989 में गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर पश्चिम बंगाल, ठीक है। मन्नार की खाड़ी यानी रामेश्वरम के पास, ठीक है, यानी रामेश्वरम द्वीप से दक्षिण में कन्याकुमारी तक विस्तृत है, और यानी तमिलनाडु लिख लेना, तमिलनाडु में, ठीक है। मन्नार की खाड़ी दस हज़ार पाँच सौ, नाइनटीन एटी नाइन, ठीक है। ग्रेट निकोबार, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है जो आपका, इसमें दक्षिणी द्वीप पर स्थित है ग्रेट निकोबार, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना, देखिए ये जो ब्लैक ब्लैक वाले हैं वो वैश्विक नेटवर्क वाले हैं, ध्यान रखना आप, मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा हर बार उसके लिए। ग्रेट निकोबार ये उन्नीस सौ नवासी में हुआ है, और कहाँ पर स्थित है ये लिख लेना आप, दक्षिणी द्वीप अंडमान निकोबार, अंडमान एंड निकोबार। सिमलीपाल उड़ीसा में है ये, ठीक है, ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है, लिख लेना आप। और मयूरभंज, देखिए ये अक्सर पूछा जाता है कौन से जिले में पड़ता है, मयूरभंज उड़ीसा, मयूरभंज जिला है उड़ीसा में है। डिब्रू साइखोवा, ये वैश्विक नेटवर्क में नहीं है, इसे हाईलाइट मत करना आप, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है? असम में पड़ता है, 1997 में सूचीबद्ध हुआ है ये, ठीक है, नामित हुआ है। अगला बढ़ते हैं दिहांग दिबांग, दसवें नंबर का है, ये 1998 में हुआ है, ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। पंचमढ़ी जो है आपका, ये आपका पड़ता है मध्य प्रदेश में, ठीक है, पंचमढ़ी जो है वो मध्य प्रदेश में है।
अब बात करते हैं कंचनजंगा। कंचन देखिए पंचमढ़ी भी वैश्विक नेटवर्क में हाईलाइट कर लेना। कंचनजंगा जो है ये सन 2000 में हुआ है, ये सिक्किम में पड़ता है। अगस्त मलाई ये केरल में पड़ता है, 2001 में हुआ है ये। अचनकमार अमरकंटक ये एमपी में और छत्तीसगढ़ में, ये 2005 में हुआ है नामित, यानी अचनकमार अमरकंटक एमपी और छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। और ठंडा रेगिस्तान, सॉरी ठंडा रेगिस्तान से पहले यहाँ पर कच्छ आ जाता है। कच्छ सबसे बड़ा यहाँ पर बायोस्फीयर रिजर्व है, आप देख पा रहे हैं क्षेत्रफल कच्छ का सबसे ज़्यादा बड़ा है। ये सन 2008 में हुआ है कच्छ में, ठीक है। लिख लेना आप यहाँ पे लिख लेना गुजरात, कच्छ से मतलब गुजरात, ठीक है। ठंडा रेगिस्तान का मतलब अट्ठाईस नौ ये 2009 को हुआ है, ये पूछा जाता है ठंडा रेगिस्तान वाला। अक्सर इसे आप लद्दाख लगा जाते हैं, लद्दाख नहीं है ये, हिमाचल प्रदेश रीजन है ये, ठीक है। ठंडा रेगिस्तान हिमाचल प्रदेश। शेषाचलम या शेष अचलम जो अगला है, ये शेष अचलम वाला, ये कहाँ पड़ता है आपका? ये 2010 में नामित हुआ है, ये पड़ता है आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश में पड़ता है, चित्तूर और कड़प्पा जिलों में, ठीक है। पन्ना ये पुनः फिर से आप 2011 में पहुंच गए और ये एमपी में पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा आपने यहाँ पे नोटिस किया एक बात, सबसे ज़्यादा आपके बायोस्फीयर रिजर्व कौन से राज्य में है? आपके मध्य प्रदेश में है। सबसे बड़ा वाला यहाँ पे कौन सा है वो भी आपको मैंने बता दिया, यहाँ पे कच्छ का रन जो है सबसे बड़ा है, ठीक है। और कितने यहाँ पर नामित हैं वैश्विक नेटवर्क में? 10 हैं, यानी आपके गिना दे रहा हूँ मैं, 1 2 3 4 और ये पांचवा, ये छठवां, ये सातवां, ये आठवां और ये नवा और ये दसवां, ऐसे करके 10 जो हाईलाइट हैं वो किसमें है? आपके वैश्विक नेटवर्क में शामिल हैं, ठीक है। तो इनके बारे में आपने लिख लिया। देखिए ये जो है ना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अक्सर करके पूछे जाते हैं, अक्सर करके अक्सर करके घुमा फिरा के पूछे जाते रहते हैं, ठीक है। अब देखिए इनमें से ही कुछ के बारे में यहाँ पर विस्तृत में जानकारी दी रखी है, तो उनके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बताया गया है, वो आप नोट डाउन कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे नीलगिरी के बारे में बताया गया है, तो अब आप यहाँ पे सब हेडिंग लिख लेना, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, जीव मंडल रिजर्व। तो इसकी क्या विशेषताएं हैं, तो यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट में लिखेंगे, ठीक है। यानी आप ये तो जानते हैं 1986 में बनाया, लिख लिया, नीचे डेट लिखी हुई है टेबल में आपने ऊपर लिख ली है, यानी भारत का पहला, लिख लेना भारत का पहला नीचे है, ठीक है। इसमें कौन कौन से क्षेत्र शामिल हैं? इसमें क्षेत्र जो शामिल हैं वो शामिल है वायनाड वन्य जीवन सुरक्षित क्षेत्र, नगरहोल, बांदीपुर, मधुमलाई, नीलंबूर, ठीक है। इसके अलावा ऊपरी नीलगिरी पठार, साइलेंट वैली, देखिए ये साइलेंट वैली अक्सर पूछी जाती है इस वजह से, सिंधुवानी पहाड़ियाँ शामिल हैं। यानी इस वजह से देखिए इनमें जो नीलगिरी वाला आप लिखवाया जा रहा है इसका एक अपना एक अलग महत्व है। नीलगिरी वाले में जो मैं जो लाइन लिखवा रहा हूँ पहले पॉइंट में, ये अक्सर करके यूपीएससी एग्जाम में पूछे गए हैं कि ये कौन कौन से नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में पढ़ते हैं, ये कौन कौन से क्षेत्र इसमें पढ़ते हैं, ऐसे करके पूछा जाता है, ठीक है। यानी आपको एक लाइन लिखी होगी, वहाँ पर चार क्षेत्र दे दिए, उसमें हो सकता है एक क्षेत्र ना हो इनमें से बिलोंग करता हो और आप आपने अगर नहीं पढ़ा है और आप गलत लगाएंगे तो आपका पूरा प्रश्न गलत हो जाएगा। इसलिए जरूरी ये है कि आप यहाँ पर ये लिख लीजिए, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल वगैरह तो आप लिख चुके हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये पहाड़ियाँ शामिल हैं, पहला पॉइंट इसमें नोट कर लिया। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए यहाँ पर क्या क्या पाया जाता है। यहाँ पे अगर वनस्पतियों की बात करें तो यहाँ शुष्क और आर्द्र पर्णपाती वन, अर्ध सदाबहार वन और अर्ध आर्द्र सदाबहार वन मिलते हैं, जिनमें सदाबहार शोलास, घास के मैदान और दलदली वन भी यहाँ पे, दलदली प्रदेश भी यहाँ पे शामिल हैं, ठीक है। यहाँ लिख लेना, यहाँ शुष्क और आर्द्र पर्णपाती वन, अर्ध सदाबहार, ठीक है, और सदाबहार शोलास, घास के मैदान और दलदल शामिल हैं। अब देखिए यहाँ पर जो नीलगिरी वाला जो रिजर्व है ये दो प्रजातियों के लिए फेमस है। एक तो लाइन टेल्ड बंदर यानी लाइन टेल्ड मंकी यानी यानी कि शेर जैसी पूंछ वाला बंदर है एक तो, और दूसरी है नीलगिरी ताहर। इसके लिए ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व फेमस है ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसमें थर्ड सब पॉइंट लिख लेना इसका कि यहाँ पर दो संकटापन्न प्राणी प्रजातियाँ कौन कौन सी, नीलगिरी ताहर और शेर जैसी दुम वाले बंदर, ठीक है, की सबसे अधिक संख्या पाई जाती है, यानी इन दो के लिए फेमस है। देखिए जो है प्रश्न पूछने की काफ़ी सारी कलाएं होती हैं, ऐसे ही पूछा जा सकता है, ठीक है, कि भारत के कौन से जो है आपका बायोस्फीयर रिजर्व में लाइन टेल्ड जो मंकी पाया जाता है। अगर अगर आपने लिखा होगा तो आपको पता होगा, लिखा ही नहीं होगा तो पता नहीं होगा, आप बता देंगे कौन से पाया जाता है, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में पाया जाता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। इसके अलावा यहाँ पर इसमें हाथी, ठीक है, चौथा पॉइंट लिख लेना कि इसके इसमें हाथी, बाघ, गौर, सांभर और चीतल, ठीक है, और चीतल यहाँ पर लिख लेना चीतल जानवरों की संख्या भी पाई जाती है, जानवरों की, ठीक है, संख्या भी पाई जाती है, ये लिख लेना आप, आपका चौथा पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में भाई, अब यहाँ पर पांचवा पॉइंट यहाँ लिख लेना। देखिए वेस्टर्न घाट पर जितने मिलने वाली जितनी प्रजातियां हैं, ठीक है, जीवों की, तो यहाँ पे बताया गया पश्चिमी घाट में पाई जाने वाली 80% फूलदार पौधे इसी नीचे में मिलते हैं। यानी कि जो वेस्टर्न घाट पर पाए जाने वाले 80% पौधे हैं वो आपके इसी बायोस्फीयर रिजर्व में पाए जाते हैं। वेस्टर्न घाट आपने देखा था कल, ऐसे करके वेस्टर्न घाट था, ये पूरा वेस्टर्न घाट ही पड़ता है ये, ठीक है। तो 80% यहाँ पर जो पौधों की प्रजातियां हैं वो आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, ये आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब अगला रिजर्व आता है, ये आता है नंदा देवी, ठीक है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व आप जानते हैं कहाँ पड़ता है, उत्तराखंड में पड़ता है, और कौन कौन से गांव आते हैं, कौन कौन से जिले आते हैं, ये पूछा जाता है। ये देखिए, ये अक्सर करके यूकेपीएससी यानी उत्तराखंड पीएससी में पूछा जाता है, यूपीपीएससी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, इसलिए ये यहाँ पर लिखना जरूरी है। तो इसमें लिख लेना, इसमें चमोली, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और बागेश्वर जिलों के भाग शामिल हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर विशेषता क्या है, चूंकि पहाड़ी इलाका होने की वजह से यहाँ पर शीतोष्ण वन पाए जाते हैं। तो सेकंड पॉइंट यहाँ लिख लेना, यहाँ शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं, ठीक है, यहाँ शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। इसी में यहाँ पाई जाने वाली प्रजातियों में सिल्वरवुड और लेटिफोली जैसे ऑर्चिड और रोडोडेंड्रॉन शामिल हैं, ठीक है, रोडोडेंड्रॉन शामिल हैं। थर्ड पॉइंट यहाँ पर अगर हम यहाँ पे वन्य जीवों की बात करें तो वन्य जीवों में यहाँ पर हिम तेंदुआ, स्नो लेपर्ड जिसे बोलते हैं, काला भालू, भूरा भालू, कस्तूरी मृग, हिम मुर्गा यानी बर्फ यानी कि ठंडे इलाकों में रहने वाला मुर्गा, सुनहरा बाज और काला बाज पाए जाते हैं। ये लिख लेना, यानी वन जीव में यहाँ हिम तेंदुआ, काला भालू, भूरा भालू, कस्तूरी मृग, हिम मुर्गा और सुनहरा बाज और काला बाज यहाँ पर पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये तो आपने नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में आपने देख लिया। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नंदा देवी आपका सेकंड नंबर का था, 1988 में हुआ था। ठीक है, नामित ये आप पहले लिख चुके हैं। अब अगला बायोस्फीयर रिजर्व भी है सुंदरबन वाला। ठीक है, सुंदरबन वाला जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व है ये काफ़ी फेमस है और काफ़ी बार ये पूछा भी गया है सुंदरबन वाला। ठीक है, तो अगला यहाँ पे लिख लेना सुंदरबन, सुंदरबन जीवमंडल नीचे है। ठीक है, अब देखिए सुंदरबन के बारे में कुछ विशेषताएं आप जानती हैं। ये विशेषता ये है कि गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा पर ये निर्मित है, यानी कि कुछ हिस्सा इसका पश्चिम बंगाल में पड़ता है और बात बाकी बात बाकी मोस्टली हिस्सा जो है बांग्लादेश में है। ये बात आप पहले ही पढ़कर आए हैं। तो इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता यहाँ पर कुछ ऐसी है, यहाँ पर जो है मैंग्रोव वन, लवड़ी वनस्पति जो है मैंग्रोव वन, अनूप यानी दलदल और वनाच्छादित द्वीप हैं, यानी वनों से आच्छादित कुछ द्वीप हैं। ठीक है, ये यहाँ की विशेषता है। पहला पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। सेकंड पॉइंट यहाँ पर यह है कि भाई यहाँ पर 200 से ज़्यादा, ठीक है, यहाँ लिख लेना, यह क्षेत्र 200 से ज़्यादा royal Bengal tiger, royal Bengal tiger का आवासीय क्षेत्र है, यानी यह क्षेत्र लगभग 200 रॉयल बंगाल टाइगर का आवासीय क्षेत्र है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर इसी में सब पॉइंट, सेकंड सब पॉइंट पे यहाँ 170 से ज़्यादा पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं सुंदरबन में। यहाँ 170 से ज़्यादा जो है पक्षियों की प्रजातियाँ भी पाई जाती हैं, ये नोट कर लेना। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर इसकी खास बात क्या है, यहाँ पर बाघ तो मिलते ही मिलते हैं, रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस है ही है। इसके अलावा यहाँ पर भौंक भौंकने वाले मृग, यानी कुत्ता क्या क्या करता है, भौंकता है, बार्किंग डियर जिन्हें बोलते हैं, वो भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट में लिख लेना कि बाघ के अलावा यहाँ चीतल, भौंकने वाले मृग, यानी कुत्ते की तरह भौंकने वाले मृग, ठीक है, जंगली सुअर और लंगूर, और लंगूर भी पाए जाते हैं, और लंगूर भी यहाँ पर पाए जाते हैं। थर्ड पॉइंट आपका हो गया। इसके अलावा यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण की लकड़ी मिलती है, उस लकड़ी का नाम है हेरिसिएरा फोमीज। ठीक है, ये पूछी जाती है, यानी सुंदरबन के वनों में से कौन सी लक, किस वृक्ष की लकड़ी में प्राप्त होती है, हेरिसिएरा फोमीज की प्राप्त होती है, जो कि बीस ये बेशकीमती लकड़ी है। तो यहाँ लिख लेना, सुंदरबन के मैंग्रोव वनों में हेरिसिएरा फोमीज जो बीस की बेशकीमती मारती लकड़ी है ये पाई जाती है। इंपॉर्टेंट लगा लेना, ये पूछी गई है हेरिसिएरा फोमीज। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब बात आती है मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व की। मन्नार की खाड़ी आप जानते हैं तमिलनाडु में पड़ती है ये, रामेश्वरम, ठीक है, यानी कि यहाँ नोट कर लेना, दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है ये, तो यहाँ हेडिंग डाल लेना मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व। अब देखिए मन्नार की खाड़ी वाली बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें, इसका जो जो तो पता ही है आपको कब हुआ था नामित, 1989 में हुआ था, उन्नीस सौ नवासी में नामित हुआ था ये, पता ही है आपको, ठीक है। इसमें कुछ बातें लिख लेते हैं यहाँ पर। यहाँ पर पहली बात तो ये है, इसमें पहला पॉइंट आप यहाँ पर लिख लेना, यह भारत के जो है दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। दक्षिण पूर्वी तट मैं दिखा दे रहा हूँ कहाँ पर स्थित है, ये यहाँ पर, ठीक है। ये मन्नार की खाड़ी आप देख पा रहे हैं, ये ये है दक्षिण पूर्वी तट पर है, यानी दक्षिण वाला हिस्सा और दक्षिण का पूर्व वाला हिस्सा, पूर्व वाला यानी ईस्ट इधर होता है और वेस्ट इधर है, तो दक्षिण पूर्व यानी दक्षिण और पूर्व की तरफ, तो इस साइड में स्थित है ये, ठीक है। ये आपने देख पा लिया, ये डॉट है, ये ये वाला, ठीक है, तो यही है, आपने नोट कर लिया होगा यहाँ पर। अब आप लिखेंगे इसमें, यह भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है, ठीक है। और सबसे खास बात यह है, इस जीव मंडल में 21 द्वीप हैं, यानी इस, इस जीव मंडल में यहाँ पर 21 द्वीप पाए जाते हैं, ठीक है। इन पर ज्वारनतमुख, ज्वारनतमुख आप जानते हैं एस्चुअरी, जहाँ पर खारा जल और जो है मीठा जल आके मिल जाता है किसी नदी विशेष का, तो ज्वारनतमुख होता है। पुलिन का अर्थ आप जानते हैं कि भाई समुद्र में से या समुद्र के किनारे पर जो हिस्सा बालू वाला निकल आता है, रेतीला हिस्सा जो निकल आता है, समुद्र पीछे खिसक जाता है, या फिर कहीं कहीं समुद्र में क्या होता है बालू के टिब्बे निकल आते हैं, वो पुलिन कहलाते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर वही है पुलिन, तटीय पर्यावरण के जंगल, समुद्री घासें, प्रवाल द्वीप, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है प्रवाल द्वीप, लवणीय अनूप, लवड़ वाले दलदल और मैंग्रोव पाए जाते हैं, ठीक है। तो आप ये लिख लेना पहले पॉइंट में कि भाई भारत के या भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है, और इसमें यहाँ से लेकर ये ऐड कर लेना। अब देखिए यहाँ पर कुछ समुद्री जीव भी पाई जाती हैं, यहाँ पर कुछ बताया गया है, यहाँ पर लगभग सेकंड पॉइंट, यहाँ पर लगभग छत्तीस सौ पौधों और जीवों की संकटापन्न प्रजातियाँ पाई जाती हैं। जैसे इसमें एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे समुद्री गाय है, डुगोंग डुगोन, ठीक है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर छह मैंग्रोव प्रजातियाँ भी पाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ लिख लेना है, इसके अतिरिक्त भारतीय महाद्वीप महाद्वीप प्रायद्वीपीय क्षेत्र विशेष की छह मैंग्रोव प्रजातियां भी यहाँ पे संकट संकटापन्न हैं, ठीक है। तो ऐसे करके भाई आपका ये चैप्टर यहाँ पे समाप्त हो जाता है। इस चैप्टर से संबंधित जो प्रश्न है, प्रश्नों की श्रृंखला मैं आपको पहले ही दे चुका हूँ और उसके बारे में लिंक मैं यहाँ पर आई बटन पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उसका लिंक दे दिया है, इसके रिलेटेड, इस चैप्टर से रिलेटेड एमसीक्यू वाला, ठीक है। तो इस चैप्टर को नोट डाउन करने के बाद आप जो है एमसीक्यू लगा के देख लीजिए कि आपको कितना समझ में आया। देखिए कुछ बातें मैं आप लोगों से फिर से कहना चाहूँगा जाते जाते। देखिए पहली बात यह है कि नोट्स तो हर व्यक्ति को बनाने चाहिए। आप जो अभी सोच रहे हैं कि मयंक सर बहुत लिखवा देते हैं, मयंक सर ये करवा देते हैं, वो करवा देते हैं, अगर आप वाकई में अगर आप किसी कोचिंग में जाएँ, आईएएस की कोचिंग में जाएँ, तब आपको पता चलेगा नोट्स क्या होता है। वहाँ पर वहाँ पर क्लास नोट्स अलग मिलते हैं, क्लास वाले नोट्स अलग देते हैं वो लोग। इसके अलावा क्लास के अलावा अपने जो प्रिंटेड नोट्स होते हैं वो अलग देते हैं, ठीक है।
प्रिंटेड नोट्स के अलावा उनकी जो कुछ बुक्स बुक्स वगैरह होती हैं, जिन्हें हम क्विक बुक वगैरह बोलते हैं, उन्हें पढ़ने के लिए अलग एडवाइस करते हैं, कोई क्विक बुक भी पढ़ो। और उसके अलावा क्विक बुक के अलावा जो आपकी स्टैंडर्ड बुक है, उन्हें पढ़ने के लिए भी बोला जाता है। यानी आप यहाँ पे चार चार सोर्स से वहाँ पे तैयार करते हैं, चार चार सोर्स में आपका दिमाग सोच सकते हैं किस हिसाब से आपके दिमाग का दही हो जाता होगा। मैं तो सिर्फ आपको ये बोल रहा हूँ कि आप कुछ ना करिए, केवल आप एनसीईआरटी को बेस बनाइए, यानी एनसीईआरटी के नोट्स बना लीजिए और आप अपना स्टैंडर्ड बुक उठा लीजिए, इतने से आपका कवर हो जाएगा। मैं तो आपकी इस बात की गारंटी ले रहा हूँ। लेकिन कोचिंग वाले वो अपना उन्हें व्यवहार भी करना है तो कोचिंग वाले ये बात नहीं बोलते, कोचिंग वाले तो ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट देने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर भी आप लोग, आपको लोगों को मेरी बातें चूँकि बुरी लगती हैं, आपको लगता है कि अरे नहीं टाइम पास करवा रहे हैं, ये बेकार में इतना लिखवा दिया। देखिए यहाँ पर जो आप अभी देख नहीं रहे हैं ये बात, अगर मैं इस चैप्टर में इतने ही आंकड़े और ऐड करवा सकता था, अगर मैं किसी और बुक को उठा लेता पैरेलल में, तो इसमें जितने आपने लिखा है उतने ही आंकड़े मैं इसमें ऐड, ऐड भी करवा सकता था। लेकिन मैंने ऐड क्यों नहीं करवाई, क्योंकि आप अभी स्टैंडर्ड बुक भी मैं पढ़ाऊंगा तो स्टैंडर्ड बुक में भी कुछ अतिरिक्त आंकड़े आपको देखने को मिलेंगे, तो इसलिए वहाँ के लिए कुछ छोड़ देते हैं। ठीक है, यहाँ पर पहले एनसीईआरटी का बेस कवर कर लेते हैं, उसके बाद स्टैंडर्ड बुक कवर करेंगे। तो I hope आप लोग प्रॉपर वे में नोट्स बना रहे होंगे। मेरी आशा यही है कि आपको नोट्स पसंद आ रहे होंगे, लेकिन साथ के साथ रिवीजन भी करते चलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।